नमस्कार दोस्तों आप सबका स्वागतें आपके अपने यूटूब चैनल पर सीख जो जीवन बदल दे एक राजा था जिसका नाम रामतन था उसके जीवन में सभी सुख थे राज्ये का काम काज भी ऐसो आराम से चल रहा था राजा के नयतिक गुणों के कारण प्रजा बहुत प्रशन थी और जिस राज्ये में प्रजा खुश रहती है वहां की आर्थिक व्योस्ता भी दुरूस्त होती है इस परकार हर छेत्र में राज्ये का प्रबाव अच्चा था इतने शुक्व के बाद भी राजा दुखी था क्योंकि उनकी कोई शंतान नहीं थी यहां गम राजा को अंदर ही अंदर सताता रता था प्रजा को भी इस बात का बहुत दुख था वर्सवबाद राजा के यहां मुराद पूरी हुई और उसे एक पुत्त की प्राप्ति हुई पूरे नगर में कहीं दिनों तक जस्नमना नागरिकों को राज्य महल में दावत दी गई राजा की इस खुशी में प्रजा भी जूम रही थी शमय बीत्ता जा रहा था राजगुमार का नाम ननन्द सिंग रखा गया पूजा पाथ एवं इंतजा के बाद राजा को शंतान प्राप्त हुई इसलिए उसे बड़े लार प्यार से रखा जाता था लेकिन अतिक इसी बात की अच्चे नहीं होती अधिक लार से ननन्द सिंग को बहुत बिगार दिया था बच्पन में तो ननन्द की सबी बाते दिल को लुबाती थी पर बड़े होते यह बाते बत्तमीजी लगने लगती है ननन्द बहुत ज़्यादा जिद्धी हो गया था उसके मन में कहंकार आ गया था वो चाहता कि प्रजा सदे उसकी जय चेकार करे उसकी प्रसंशा करे उसकी बात ना सुनने पर वो कोरा हर मचा देता था बेचारे चैनिक को तो वो पेर की जूती ही समझता था आए दिन उनका प्रकोप प्रजा पर उतरने लगा था वो खुद को भगवान के शमार पूजना देखना चाहते थी आयू तो बहुत कम थी लेकिन अहम कही गुना बढ़ चुका था ननन्द के इस व्यवार से सबी बहुत दुकी थे प्रजा आए दिन दरबार में ननन्द की शिकायत लेकर आती थी जिसके कारण राजा का शेर लज्जा से जुब चाता था यहां एक गंबीर विशे बन चुका था एक दिन राजा ने सबी खाष दरबारियों एवं मंत्रियों की श्रबा बुलाई और उससे अपने दिल की बात कही कि वे राजकुमार से इस व्यवार से अप्तियंत दुकी है राजकुमार इस राज्जे का भविश्य है अगर उनका व्यवार यही रहा तो राज्जे की कुशाहली चंद दिनों में ही चायती रहेगी दरबारी राजा को सास्वत देते हैं और कहते हैं कि आप हिम्मत रखे वरना प्रजा निर्स्ते हो जाएगी मंत्री के सुजाव दिया गी राजकुमार को एक उच्छित मार्ग दरसर एवं सामान्य जीवन के अनुपव की जरूरत है उन्हें गुरू राधा गुप्त के आश्रम भेज दीजिए सुना है वहाँ से जानवर भी इंसान बनकर निकलता है यह बात राजा को पसंद आई और उसने ननन को गुरू जी के आश्रम भेजा अगले दिन राजा अपने पुत्र के साथ गुरू जी के आश्रम पहुचे राजा ने गुरू राधा गुप्त के साथ अकेले में बात की और ननन के विशे में सारी बाते कही गुरु जी ने राजा को आशुत किया कि वे जब अपने पुत्र से मिलेंगे थब उन्हें घग महसुस होगा गुरु जी के इस सब्द को सुनकर राजा को शांती महसुस हुई और वे सहस अपने पुत्र को आश्रम में छोड़कर राज महल लोड़ गे अगले दिन सुबगुरु के खाश छेले द्वारा नंद को विक्षा मांग कर खाने को कहा किया जिसे सुनकर नंद ने शाप इंकार कर दिया छेले ने उसे कह दिया कि अगर पेट बनना है तो विक्षा मांगनी होगी और विक्षा का समय शाम तक ही है अन्यता भुका रहना पड़ेगा जलन ने अपनी अकड में छेले की बात नहीं मानी और शाम होते होते उसे भुक लगने लगी लेकिन उसे खाने को नहीं मिला दूसरे दिल उसने विक्षा मांगना शुरू किया शुरूवात में उसके बोल के कारण उसे कोई भिक्षा नहीं देता था लेकिन गुरुकुल में सबी के साथ बैटने पर उसे आदा पेट भोजन मिल जाता था दीरे दीरे उसे मीठे बोल का महत्वश्रमज आने लगा करीब एक महीने बाद नहनन को भर पेट भोजन मिला जिसके बाद उसके वेहवार में बहुत परिवर्तन आये इसी तरह गुरुकुल के सबी नियमों में राजकुमाल ने बहुत शे परिवर्तन किये जिसे रादा गुपत जी ने भी समझ रहे थी एक दिन रादा गुपत जी नेनन्द को अपने साथ सुबह शवेरे शेयर पर चलने कहा दोनों शेयर पर निकल गए रास्ते भर बहुत बाते की गुरु जी नेनन्द से कहा कि तुम बहुत बुद्धिमानी हो और तुम में बहुत अधिक उड़जा है जिसका तुमें सही दिशा में उपयोग करना आना चाहिए दोनों चलते चलते एक सुन्दर बाग में पहुँच गए जहां बहुत सुन्दर सुन्दर फूल थे जिससे बाग महक रहा था गुरु ने ननन्द को बाग में पूजा के लिए गुलाब के फूल तोड़ने को कहा ननन्द जर्श से सुन्दर सुन्दर गुलाब तोड़ लाया और अपने गुरु के सामने रख दिये अब गुरू जी ने उसे नीम के पत्ते तोड़ कर लाने कहा ननन को भो भी ले आया अब गुरू जी ने उसे एक गुलाब सुंगने दिया और कहां बताओ कैसा लगा ननन ने गुलाब सुंगा और गुलाब की महक की तारिप की फिर गुरु जी ने उसे एक नीम के पत्ते शक्कर उसके बारे में कहने को का जैसे ही ननन में नीम के पत्ते खाए उसका मुख कड़वा हो गया और उसने उसकी बहुत निंडा की और चतर कतर पीने का पानी ढूनने लगा ननन की इस दसादेख गुरु जी मुश्क्रा रहे थे पानी पीने के बाद ननन को रहात मिली फिर उसने गुरु जी से हसने का कारण पूछा तब गुरु जी ने कहा कि जब तुमने गुलाब का फूल सुंगा तो तुमें उसकी खुश्बू बहुत ही अच्ची लगी तो तुमने उसकी तारिप की लेकिन जब तुमने नीम की पत्ती खाई तो तुमें वो कड़वी लगी और तुमने उसके थूप दिया और उसकी निंदा भिकी गुरुजी ने ननन को समझाया जिस परकार तुमें जो अच्छा लगता है तुम उसकी तारिप करते हो इसे परकार प्रजाबी जिसमें गुन होते हैं उसकी प्रशंसा करते हैं अगर उनके साथ दूर विहवार करोगे और उनसे प्रशंशा के उमिद करोगे तो वे यहां कभी दिल से नहीं कर पाएंगे इस प्रकार जहां गुन होते हैं वहां प्रशंशा होती है ननन को सबी बाते विस्तान में समझ आ गई और वो अपने महल लोड़ जाता है ननन में बहुत परिवर्तन आता है और वो बाद में एक सफल राजा बन जाता है कहानी की सिक्षा गुरू की शीक ने नन्द का जिवन ही बदल दिया एक कुरूर राज कुमार से एक नियाय प्रिय डयालू राजा बन गया इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि हम में गुण होंगे तो लोग हमें हमेशा पसंद करेंगे लेकिन अगर हम अव गुणी हैं तो हमें प्रशनशा कभी नहीं मिल सकी दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में